के आज रविवार है संडे और हम पॉजितिव थिंकिंग पे पugesेव कर रहे हैं तो आज का जो हमारा पॉजिटिव थिंकिंग का मंद्रा है वो है है, right time, so right time कोई नहीं होता है. जिस दिन आप शिरुवाद कर लें, जिस दिन आप सोच लें कि मुझे करना है, so वो ही right time है, तो अगर आपको लगता है कि कोई ऐसी चीज़ें आपको life में शुरुवाद करने हैं, तो अगर आज से ही लाइफ में कोई भी चेंज लाना चाहते हैं, तो आज से ही उसकी शुरुआत करने की कोशिश करें. तो हम शुरुआत करते हैं अज, गाइडन्स है आज के दिन की, तो आज के दिन की गाइडन्स है, येलो इस यो कलर, अपने एमोशन से पर काम करें, और next week जहां पहुशना चाहते हैं उसकी एक strategy बनाने का बहुत अच्छा देना है तो हम शुरुआत करते हैं आज Aries के साथ Aries के लिए magician है which means जैसा सोच करेंगे वैसा ही आगे बढ़ेंगे So it's a boomerang, like infinity तो ऐसा थौट रखें जो आगे जाके आपको positive और आपके actions और आपके goals को meet करता है Next is Taurus, Taurus के लिए आज justice का day है Which means कि जैसा चाहते हैं, करना चाहते हैं, balance करके जो भी चलेंगे आप देखेंगे, आप अपने सफल्थाओं को पा रहे हैं Next is Gemini, Gemini के लिए advice है कि कोई आपको अगर share करना चाहता है आपसे कोई चीज़े और अगर आप भी कर रहे हैं तो हो सकता है, starting में सामने वाले को नहीं समझ में आ रहा हो, तो have patience और अगर आपके लिए कोई ऐसा कर रहा है, तो उस दूसरे वाले को समझने क्या जूरत है Next is Cancer, Cancer के लिए advice है कि पुरानी चीज़े, spilled milk, हो सकता है किसे से separation ऐसी चीज़ों को अगर आप सोच रहे हैं, तो ऐसी ही सोचते रहेंगे तो आज नई योजना को बनाएए, नई चीज़ों को पाने की कुशिश करिए Next is Leo, Leo के लिए advice है कि freedom चाहते हैं, तो freedom के लिए काम भी करना पड़ता है तो C, why do you need a freedom, आप जो कर रहे हैं, उसमें से freedom अगर चाहिए, तो उसका मतलब कहीं ना कहीं आप escape route ले रहे हैं, तो क्यों ले रहे हैं, उसको सोचने की अज़रूरत है Next is Virgo, Virgo के लिए advice है कि जिसने जो करना था कर दिया, अब आप आगे बढ़िये किसी ने अगर बुरा करना था, तो उन्होंने करी दिया, तो आप उसको सोच की कुछ करनी लेंगे Today is a day, आज से नहीं शुरुआत करिये, और नया काम करने पे अपनी चीजों को सफलता की तरफ ले जाने में काम शुरू करिये Next is Libra, Libra के लिए एद्वाइज ही है, जैसा सूचेंगे ये वैसा होगा, अगर किसी के साथ time spend करना चाहते हैं, तो आप कर पाएंगे, आपको अच्छा भी लाएगा Next is Scorpio, Scorpio के लिए एद्वाइज ही है कि कभी-कभी a lot of ego can take you to a different thought process तो देखे कहीं ego तो नहीं आ रही है, अगर आ रही है तो क्यों आ रही है, competition is good, करना भी चाहिए, लेकिन that competition should give you a growth feeling तो ये balance रखना बहुत जरूरी है Next is Sagittarius, Sagittarius के लिए इड्वाइज ही है, हो सकता है, थोड़ी negative thoughts आजाएं आज, आपको लगे कि मेरी चीज़े नहीं हो रही है, मैं that's okay Temporary phase है, this too shall pass, tell yourself और फिर से नई शुरुवात करके अपना काम करना शुरू कीचे Next is Capricorn, Capricorn के लिए ड्वाइज ही है, कि बहार जाने की यूजनाय हो सकती है, आपकी ऐसा हो सकता है कि कोई नई चीज़े करने का मन कर रहा है तो strategy बनाईए और देखे कहां पे जाना है, तो आप देखेंगे कि इसके answers मिलेंगे आपको Next is Aquarius, Aquarius के लिए ड्वाइज ही है कि कभी-कभी कोई ऐसी situation भी हो जाते हैं कि हम आगे कहां जाते हैं, हम खुदी confused होते हैं तो ये time है to analyze, to see, to know what you want and make a strategy और फिस time को utilize करें Next is Pisces, Pisces के लिए advice ही है कि internally आपको पता है आपको कहां पहुचना है, लेकिन आपके पास रास्ता नहीं है, तो वो रास्ता निकालने के लिए राइट लोगों से अगर आप मिलेंगे, राइट लोगों से समझेंगे, brainstorming करेंगे तो आपको answers भी निकलेंगे, क्योंकि ये time आ आपको आपकी नई राहे खुल रही है, तो आपको उस पर बिलीव करना चाहिए और उस पर काम करना शुरू करना चाहिए, तो मैं आशा करती हूँ, आप सब का दिन आज बहुत अच्छा रहेगा, have a blessed day, namaskar.